Hello everyone, welcome to Game of Chemistry channel. और आज के वीडियो में हम cisplatin के बारे में पढ़ेंगे। cisplatin बेसिकली एक anticancer drug है जो एंटी कैंसर एक्टिविटीज़ के लिए हम यूज़ करते हैं, मींस कैंसर सेल्स की ग्रोथ को रोकने के लिए हम यूज़ करते हैं। इसको हम इंट्रावेनसली इंजेक्ट करते हैं, दैट मीन्स वीन्स में इसको इंजेक्ट किया जाता है, ओरली हम इसको कंज्यूम नहीं कर सकते। और ये टेस्टिकुलर कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए भी यूज़ किया जाता है। cisplatin प्लेटिनियम का स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स होता है और इसमें प्लेटिनियम की ऑक्सीजन स्टेट प्लस टू होती है। आपको एक बात याद रखनी है कि मोस्टली स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स में जो ऑक्सीडेशन स्टेट होती है प्लेटिनम की वो प्लस टू ही होती है और क्लोराइड आयंस एंड अमोनिया जो होते हैं वो लिगेंड्स होते हैं। नाउ you know आपकी बॉडी में वाटर मॉलिक्यूल्स तो प्रेजेंट ही होते हैं, तो जब हम आपकी बॉडी में cisplatin को इंजेक्ट किया जाता है तो जो क्लोराइड आयन होते हैं उनको वाटर मॉलिक्यूल्स रिप्लेस कर देते हैं और ये आपका रिजल्टिंग कॉम्प्लेक्स बनता है तब। तो ये जो कॉम्प्लेक्स है ये कैंसर सेल्स के क्रोमोसोम्स तक पहुंचता है। अब आपको पता है क्रोमोसोम्स में डीएनए प्रेजेंट होता है और डीएनए के डबल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का होता है। ये आपने जब बायोमोलिक्यूल्स पढ़ा होगा तो उसमें देखा होगा डीएनए के स्ट्रक्चर्स को, आपने देखा होगा काफ़ी सारे बेसिस लाइक एडेनिन हो गया, ग्वानिन हो गया, ये सभी प्रेजेंट होते हैं डीएनए के मॉलिक्यूल्स में। अब एक बात आपको समझनी होगी कि अगर आपने चिलेट थेरेपी समझी है, पता नहीं मैंने वो चिलेट थेरेपी वाला वीडियो अपलोड किया है, उसको playlist में जाके चेक करना। तो ये बेसिकली क्या होते हैं, कोई भी मॉलिक्यूल है, ठीक है, या फिर कोई भी एटम है जो आपकी बॉडी में पॉइजनिंग इफेक्ट क्रिएट कर रहा है और हम उसको प्रिवेंट करना चाहते हैं चिलेटिंग इफेक्ट से, तो हम क्या करते हैं कि उस एटम को बाइंड कर देते हैं, ठीक है, ताकि जो उसके एक्शन है वो उसको कर ना पाए और इससे जो भी वो हार्मफुल इफेक्ट क्रिएट कर रहा है हमारी बॉडी में वो ना हो, सिंपली, ठीक है। तो कैंसर बेसिकली क्या होता है, सेल्स की ग्रोथ को जो जो अनवांटेड ग्रोथ होती है सेल्स की, उसे ही तो हम कैंसर बोलते हैं। तो अगर हम उस ग्रोथ को रोक दें एनी हाउ तो हम कैंसर को ट्रीट कर पाएंगे, ठीक है। तो क्या होता है बेसिकली जो कैंसर सेल्स होती है उसके डीएनए में जो एन ग्वानाइन होता है, ठीक है, उसको बाइंड कर लेता है आपका cisplatin, जिससे कि ये फर्दर ग्रो ना कर पाए, ठीक है। तो कई बार ना क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो ग्वानाइन होता है उसकी कौन सी पोजीशन को बाइंड करता है cisplatin, तो एन सेवन पोजीशन को बाइंड करता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे समझने की कोशिश करो, देखो ये जो आपका स्ट्रक्चर गिवन है ये ग्वानाइन का स्ट्रक्चर है, ठीक है, और ये पोजीशंस लिखी हुई है मैंने वन टू थ्री फोर फाइव, जो आपकी पूरे जो मैंने साइकिल पे जो पोजीशन लिखी हुई है कंपाउंड की। तो जो इस एन सेवन्थ पोजीशन है ना, this position is blocked by cis cisplatin, इस पोजीशन को cisplatin ब्लॉक करता है। और यहाँ पे इंट्रास्ट्रैंड लिंकिंग होती है जिसकी वजह से जो आपका जो डीएनए का जो एन ग्वानाइन पोजीशन है वो ब्लॉक हो जाती है और फर्दर ग्रोथ नहीं हो पाती है। तो हमेशा याद रखना, कोई आपसे पूछे कि हम क्यों cisplatin को ही यूज़ करते हैं, ट्रांसप्लैटिन को यूज़ नहीं करते, बिकॉज cisplatin में ही इंट्रास्ट्रैंड लिंकिंग पॉसिबल है, ट्रांसप्लैटिन में पॉसिबल नहीं है intrastrand linking, and that's why transplat transplatin is not act as anti cancer agent. और दूसरा आपसे पूछ सकता है कि जब cis platin बाउंड करता है एन ग्वानाइन पोजीशन को डीएनए सेल में, डीएनए में, तो वो एंगल कितना होता है, तो वो थर्टी फोर डिग्री एंगल होता है, ठीक है। लेकिन आपको एक बात भी समझनी होगी कि जो cisplatin होता है उसका एक्सेस में यूज़ करना वो जो काफ़ी अच्छा नहीं होता हमारी हेल्थ के लिए, हार्मफुल होता है, ठीक है। तो वो क्या कोज करता है, नेफ्रोटॉक्सिसिटी कोज करता है, मीन्स किडनी को डैमेज करता है, और न्यूरोटॉक्सिसिटी भी कोज करता है, मीन्स हमारे नर्वस सिस्टम को भी अफेक्ट करता है। तो इसके लिए हमें कोई ना कोई और अल्टरनेटिव ढूंढने की ज़रूरत थी जिसकी टॉक्सिसिटी कम हो और जिसका कंजप्शन करने से कोई हार्मफुल इफेक्ट्स ना हो। तो उसके एक अल्टरनेटिव के रूप में आप carboplatin को देख सकते हैं। carboplatin का स्ट्रक्चर ये है और ये cisplatin से कम टॉक्सिक है और ये ओवरियन, हेड और लंग कैंसर को ट्रीट करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। तो cisplatin के अल्टरनेटिव के रूप में आप carboplatin को देख सकते हैं और cisplatin से कम टॉक्सिक होता है ये। उसके अलावा आजकल एक कंपाउंड और जो है लाइमलाइट में है, काफ़ी चर्चा में है कैंसर एक्टिविटीज़ के लिए, एंड उसका जो आईयूपैक नेम है वो है bis acetato amine dichlorocyclohexamine platinum, और ये ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है और इसलिए प्लेटिनम की जो इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट है वो फोर है। हमेशा याद रखना, जनरली क्या होता है, अगर स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है तो उसमें platinum plus two oxidation state show करता है, और अगर ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है तो उसमें plus four oxidation state show करता है। इस कंपाउंड की स्पेसिफिक थिंग ये है कि इसको हम ओरली भी कंज्यूम कर सकते हैं। जो हमने ऊपर पढ़े carboplatin और cisplatin वो इंट्रावेनसली इंजेक्ट किए जाते हैं और ये testicular as well as ovarian cancer को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन कई बार आते हैं कि cisplatin की अल्टरनेटिव बताओ, तो आप carboplatin बता सकते हो और bis acetato amine dichlorocyclohexamine platinum fourth भी बता सकते हो।